26 साल की एक लड़की जिसका परिवार उसकी शादी की तैयारियों में जुटा था, उस लड़की ने कोरोना महामारी के कारण अपनी जान गंवा दी। छतरपुर में भयावह होती कोरोना की लहर के कारण लगातार मौत के मामले बढ़ रहे हैं। रविवार को मौत के चार मामले सामने आए। एक सौ पचासी नए संक्रमित मरीज भी मिले हैं और ऐसे में जिला अस्पताल के स्वास्थ्य इंतजाम अब बढ़ते मरीजों के लिए कम पड़ने लगे हैं। हालात कितने खराब हैं इसका अंदाज़ा शायद आप नहीं लगा सकते, लेकिन लगातार खबरों को टटोलने के बीच हम लोग इन हालातों को समझ रहे हैं। आज की कोरोना रिपोर्ट को देखिए और फिर घर में रहिए। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर छतरपुर जिले में जानलेवा रूप अख्तियार करती जा रही है। प्रतिदिन 200 से अधिक नए मरीजों के मिलने एवं गंभीर मरीजों के सामने आने के बाद एक ओर जहां जिला अस्पताल में संसाधन जवाब दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मौत के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं। रविवार को छतरपुर जिले के बड़ा मलहरा की निवासी एक 26 साल की लड़की पल्लवी शर्मा की मौत हो गई। पल्लवी लगभग आठ दिन पहले कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी। उन्हें घर पर ही आइसोलेट किया गया था। इस दौरान इलाज में लापरवाही के आरोप सामने आए और पल्लवी ने रविवार को अपने घर पर ही दम तोड़ दिया। महज 26 साल की उम्र में पल्लवी का पूरा परिवार कोरोना पॉजिटिव है। पल्लवी की शादी की तैयारियां घर में चल रही थीं। परिवार के लोग उसके लिए लड़का ढूंढ रहे थे और इसी दौरान पिछले दिनों पूरा परिवार संक्रमित हो गया। पल्लवी शर्मा के परिवार में अब भी कई लोग पॉजिटिव हैं जिन्हें इलाज की सख्त जरूरत है। सिर्फ पल्लवी ही नहीं, रविवार को छतरपुर जिले में कोरोना संक्रमण के कारण तीन अन्य जानें भी गईं। छतरपुर के जेल तिराहे के समीप रहने वाली 55 साल की अनीसा अली ने भी अस्पताल में दम तोड़ दिया। गढ़ी मलहरा के 50 वर्षीय द्वारका प्रसाद चौरसिया भी जिला अस्पताल में ऑक्सीजन लेवल के लगातार गिरने के कारण अपनी जान गंवा बैठे। इन तीन मौतों के अलावा छत्रसाल चौक के समीप कांग्रेस कार्यालय के सामने रहने वाले गुप्ता परिवार के दो बुजुर्ग भाई भी इस संक्रमण के कारण अपनी जान गंवा बैठे। एक भाई की मौत चार दिन पहले हुई थी, तो वहीं बीते रोज पैंसठ वर्षीय घनश्याम दास गुप्ता ने भी दम तोड़ दिया। कुल मिलाकर अब मौत के सही आंकड़े भी जिले में एकत्रित नहीं हो पा रहे हैं। जिला अस्पताल में लगातार बढ़ते मरीजों के कारण जीवन रक्षक संसाधनों की कमी पड़ने लगी है। अस्पताल में 10 बेड का आईसीयू, लगभग 77 बेड का कोविड आइसोलेशन वार्ड एवं 29 बेड का पल्मोनरी वार्ड मौजूद है। कुल मिलाकर कोविड या इससे मिलते जुलते लक्षणों के मरीजों के लिए जिला अस्पताल में लगभग 130 बिस्तरों का इंतजाम है, लेकिन ये पूरे बिस्तर शनिवार की रात को ही भर चुके हैं। अब छतरपुर जिले में कोविड सेंटर बढ़ाए जा रहे हैं। महोबा रोड के छात्रावास में कुछ मरीजों को शिफ्ट किया जा रहा है। इस बीच रविवार की शाम पाँच बजे तक एक नए संक्रमित मिले। 15 अप्रैल को लिए गए 450 सैंपलों की रिपोर्ट में ये एक सौ पचासी मरीज पाए गए हैं। पॉजिटिव मरीजों में छतरपुर शहर के विभिन्न इलाकों से मरीज सामने आए हैं। वहीं दूसरी तरफ खजुराहो, राजनगर, बसारी, ईशानगर, बड़ा मलहरा से भी नए संक्रमित मिले हैं। अच्छी खबर यह है कि रविवार को 103 मरीज कोरोना महामारी को मात देकर डिस्चार्ज भी हुए। छतरपुर जिले में अब कुल एक्टिव केस की संख्या 936 हो चुकी है। इनमें से 785 मरीजों को होम आइसोलेट किया गया है। 77 मरीजों को जिला अस्पताल में रखा गया है। नए मिले संक्रमितों में से भी कई गंभीर आज रात तक अस्पताल पहुंचेंगे। तो आज की कोरोना रिपोर्ट में इतना ही। पेप्टेक टाइम मध्य प्रदेश समाचार पर आपको जागरूक करने का सिलसिला लगातार जारी है। आपसे यही गुजारिश है कि आप लगातार घर पर रहें, अपने और अपने परिवार का ख्याल रखें। कोरोना की इस लहर में बाहर निकलना बहुत ही खतरनाक हो सकता है। नमस्कार।
Now stop that and eat your breakfast. अरे अरे।
रिलैक्स डैड, ये बटर स्टिक है, मैंने बनाई है ताकि नाइफ यूज ना करना पड़े। <laughs>
Edify School Chhatarpur, admission open nursery to grade ninth. Contact us nine three double nine four nine six two four nine. Edify School, Blade Chauka, Sagar Road, Chhatarpur.